मित्रों, आज वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो दिखाता हूं, थोड़ा देख लीजिए। आप लोग देख रहे हो एक आदमी पकौड़े तल रहा है और ख्याल करिए ये अपने हाथों से पकौड़े को तल रहे हैं। अब दूसरा वीडियो देख लीजिए, यहाँ पे भी देखिए एक बंदा, यहाँ पे इसका मुझे नाम मालूम नहीं है, लेकिन ये भी देखिए पकौड़े तल रहा है, कढ़ाई में तेल, गरम तेल को हाथ में लगा रहा है। और पिछले वीडियो में आपने देखा भी, वो अपने जीभ में भी डाल रहा था गरम गरम तेल, जहां पे पकौड़े तल रहा है। आपको क्या लगता है, क्या यह कोई मैजिक है या कोई तंत्र है? तो ये इसको एक्चुअली कहा जाता है कराई बांधना। इसके विषय में ही आज मैं मेरे वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए आज जान लेते हैं इस कराई बांधने का राज क्या है और इसके पीछे क्या क्या खेल चलता है। नमस्कार मित्रों, मैं Taranath Tantrick और सबको स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल तंत्र मंत्र की दुनिया में। तो वीडियो देख के शायद आप लोगों को लगा पहले भी ये शायद ऐसा वीडियो देखा होगा। आप लोगों के अंदर बहुत सारे लोग मुझे फोन करते हो फोन करते वो बोलते हो गुरुजी आ जाइए मेरे पास, मैं टिकट भिजवा देता हूँ, गाड़ी के खर्चा भेज देता हूँ, आपको खर्चा भी सब कुछ मैं दे देने के, आप आके यहाँ पे कढ़ाई बांध दीजिए। मैं किसी को कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन मुझे लगता है कुछ विषय के ऊपर रोशनी डालना जरूरी है। इसलिए मैंने कुछ दिन पहले ही डेढ़ फुटिया क्या है उसके बारे में मैंने वीडियो डाल चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो, या तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। मैं और एक जानकारमंद वीडियो डाल चुका हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे, जिसको कहते हैं नींबू उड़ाना, यानी जमीन पे नींबू रहेगा उसको उड़ा देना, उड़ता रहेगा। इसके बारे में भी मैंने खुलासा कर चुका हूं। आज मैं इस कराई बांधने के विषय के ऊपर पूरा पूरा रोशनी डालने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आप लोगों को यह कह देता हूं कि ये जो बंदा कढ़ाई में गरम तेल में अपना हाथ डाल के पकौड़े तल रहा है, ये क्या कोई मैजिक है या तंत्र का कोई प्रयोग है? सबसे पहले मैं आपको क्या कह देता हूं कि ये वीडियो पूरा का पूरा सच्चा है। इस वीडियो के अंदर कोई कारीगरी नहीं किए गए, ये एकदम सच्चाई है। अब मैं आपको ये कहता हूं क्या है कि ये जो बंदा है ये पकौड़े तलने के लिए गया है, ये एक दिन में ऐसा नहीं कर पाया, ये लगातार तीस साल से इसको अभ्यास करते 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 आज इस मुकाम पे पहुंच गया है, जिसको हम कहते हैं साधना। ये कोई मंत्र साधना नहीं है और ये कोई मैजिक ट्रिक्स भी नहीं है, ये सच्चाई में ये कर सकता है। हाँ भाई, कोई कर सकता है, अपना तेल जला नहीं सकता उसकी स्किन को, बहुत सालों से ये इसको प्रैक्टिस करते आ रहा है। सिर्फ ये नहीं है, ऐसे भी बहुत सारे अनोखे चीज हमारे दुनिया में है। इसका मतलब ये नहीं है आप चमत्कार के साथ तंत्र को जोड़ दो, तंत्र कोई चमत्कारी चीज नहीं है। हाँ, इसका रिजल्ट चमत्कारी होता है।
कभी वो आमने सामने दिख जाता है, कभी थोड़ा लेट में, समझ रहे हो। तो ये जो बंदा पकौड़े तल रहा है, इसका पकौड़ा का तलने का एक ही मकसद है, भाई इसने ये अभ्यास किया और ये अभ्यास करने के बाद लोगों के एक अट्रैक्शन खींचना। भाई इसका पकौड़े कितना टेस्टफुल होता है ये तो मैं भी नहीं खाया, लेकिन हाँ लोग जब ये सुनते हैं कि भाई ये जो पकौड़े तलते हैं इस पर, ये अपने हाथ से गरम गरम तेल में पकौड़े तल देते हैं, तो ये लोग देखने के लिए लाखों लोगों का भीड़ वहां पे इकट्ठे हो जाते हैं, सेल भी हो जाता है, आज बहुत बढ़िया भी सेल करते हैं। तो समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। अब आप लोगों के अंदर बहुत सारे लोग मुझे फोन करते हो और बोलते हो कि गुरुजी आप कराई बांध दीजिए और कराई बांधने का मंत्र बताइए, या आप आके कराई बांध दीजिए, आपको इतना लाख रुपए पेमेंट करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा। आप मुझे एक बात कहिए कि भाई कहीं पे भी पकौड़े तल रहे हैं, आप गरम गरम तेल में अपना हाथ डाल के पकौड़ा तल के आपको क्या फायदा होने वाला है, और ये चीज आपको लोगों को दिखा के भी आपको क्या फायदा है। अगर आप चाहते हो कि नहीं भाई इसको मैं गरम गरम तेल में दिखाऊं और दिखा के भी आपको क्या फायदा होने वाला है। अगर आप किसी को गरम तेल में अपना हाथ डाल के पकौड़े तेल के तल के दिखा दिए, आपको क्या फायदा होने वाला है? कोई फायदा होने वाला है? मुझे तो नहीं लगता कि कोई फायदा हो सकता है आपको। तो फिर खामखा इसके पीछे क्यों पड़ रहे हो जहां पे आपको सिर्फ नुकसान ही नुकसान हो सकता है। तो इस वीडियो में मैं बहुत कुछ कह दिया, शायद बहुत सारे लोगों के मन में आहत हो चुका है कि गुरुजी आप ये क्या कह रहा है। सच्चाई है, तारानाथ तांत्रिक कभी सच्चाई से पीछे नहीं भागता और सच्चाई को कभी छोड़ता नहीं है, वो जिस भी हालत में हो, जैसे भी हालत में होना क्यों। तो आप लोगों को आशा करता हूं मैं ये पकौड़े तलने की जो विधि है या कढ़ाई बांधने का जो विद्या है, इसको मैं झुटकार नहीं सकता कि भाई ये झूठ है, लेकिन भाई इसको करके भी आपको क्या फायदा है। आप अगर किसी को वशीकरण कर रहे हो तो इसका मतलब यह हुआ कि आप किसी को अपने पास बुला रहे हो, भाई कोई फायदा है, आपके मन की कोई शांति है, आपका कोई शत्रु है उसको आप हटा रहे हो, भाई इसमें भी आपको कोई फायदा है। आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, इसके लिए आप बिजनेस करने के लिए कोई टोटके कर रहे हो, कोई मंत्र कर रहे हो, भाई आपका बिजनेस अच्छा चल रहा है, आपका अच्छा कमाई होगा, घर परिवार अच्छे से चलेगा, आप अच्छे से रिलैक्स कर पाओगे, फायदा है। लेकिन भाई आप अपने कढ़ाई बांध के आपको क्या फायदा? मुझे तो नहीं लगता कोई फायदा है। अगर आपको कोई फायदा है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको फायदा करवाता हूं। अब अगर ये आपको ये चीज मैजिक ट्रिक्स करना है तो फिर मैं आपको बता देता। आप एक काम करिए, एक लीटर तेल लीजिए, एक लीटर सरसों का तेल लीजिए और एक लीटर नींबू का रस, दोनों को मिलाइए। आप पहले नींबू के रस को डालिए, फिर तेल को डालिए। अब दोनों डालने के बाद आप कढ़ाई कढ़ाई चूल्हे पे चढ़ाइए या गैस पे चढ़ाइए। अब गरम करिए। आप देखिएगा कढ़ाई के नीचे की हिस्सा गर्म होगा लेकिन ऊपर का तेल गर्म नहीं होगा। अब भाई पकोड़े तलने का विधान तो मेरे पास नहीं है, ये मैजिक मैं नहीं जानता कैसे पकोड़े भज तल लेते हैं। लेकिन अगर आपको कढ़ाई बांधना है और ये चीज सीखना है, देखना, आप एक बार घर में प्रैक्टिस कर सकते हो।
एक लीटर सरसों का तेल हो गया, किसी भी तेल हो गया, और एक लीटर नींबू का रस, एक लीटर जो खट्टे नींबू होते हैं ना छोटे छोटे, जो नींबू मैंने उड़ाए उड़ा के दिखाए थे आप लोगों को, तो वो छोटे छोटे नींबू, उसका रस निचोड़ लीजिएगा। एक लीटर रस होना चाहिए, लगभग एक सौ नींबू लग ही जाएगा। तो वो रस निचोड़ लेने के बाद उस रस को पहले कढ़ाई में डालिए, फिर तेल डालिए। अब कढ़ाई को गर्म करिए। कढ़ाई भी गर्म होगा, तेल गर्म नहीं होगा। इसके साइंस आपको मालूम है, फिर मैं थोड़ा समझा देता हूँ। क्योंकि गर्म होने वाला कोई भी चीज, अगर कोई तरल पदार्थ अगर कोई गर्म होता है तो वो पहले नीचे का होता है, नीचे का गर्म होता है वो ऊपर आता है, फिर ऊपर के ठंडे तेल नीचे जाता है। लेकिन यहाँ पे जो है नींबू का रस इतना वो गाढ़ा होता है, इतना भारी होता है कि वो नीचे ही रह जाता है, वो गर्म भी कम होता है। तो कैसा लगा आपको इस वीडियो, मुझे कमेंट करके बताइए। और जो लोग इस गलतफहमी में जी रहे हैं उनके लिए मेरे लिए एक भेंट है, तोहफा है। वीडियो को फैला दीजिए, क्योंकि लोगों के मन में जो गलतफहमी है वो दूर हो जाए। और अगर आपको भी किसी और विषय के ऊपर जानना है या और विषय के ऊपर रोशनी रोशनी डालना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि गुरुजी या तारनाथ तारनाथ भाई आप मुझे ये चीज करके दिखाओ या इस चीज के बारे में आप वीडियो बनाइए, मैं जरूर कोशिश करूंगा आपको वो चीज बताने के लिए। तो आज के लिए विदा लेता हूँ, दूसरे दिन मुलाकात होगा दूसरी किसी ऐसे ही फायदेमंद और जानकारमंद वीडियो के लिए। तब तक के लिए अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। जय माता तारा, जय मां कामाख्या।